और कुरान का हक ये नहीं है कि आप पढ़ो, आप पढ़ रहे लेकिन समझ रहे नहीं, पढ़ रहे लेकिन समझ में नहीं। आपको एक FORM दे दिए, ये लीजिए सर आप फिलअप कीजिए, ओके पढ़ रहे, कुछ भी समझ में नहीं आया, चाहे यस लिखना था वहाँ नो लिख दिया, जहाँ नो लिखना था वहाँ यस लिख दिया। FORM पढ़ा आया, मैं इंग्लिश आती पढ़ना, do you know, do you have, नहीं वो क्या बोलते हैं जैसा सिंगल है या डबल है तो क्या बोलेंगे, एक ऑप्शन दिया समझो मिसाल के तौर पर, नहीं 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 FORM में कोई भी ऑप्शन, हाँ मैरिटियल STATUS पढ़ने आता English, marital status yes no क्या लिखना, मैरिटियल STATUS भी पढ़ लिए, यस भी पढ़े नो भी पढ़े, टिक्का लगाना मालूम, अब पढ़ लिया ना समझे, marital status, marital marital status सोच रहा है, यानी STATUS है ही नहीं है पूछ रहा शायद, मतलब आपका हैदराबाद में शहर में STATUS कुछ है या नहीं है, अरे ये पूछ रहा हूँ पैसे उसे घर उरा है नहीं है बोल के, ऐसा सोच दिया नहीं, सोच के और यस बोल दिया। उसके बाद आगे गए, बोले कहाँ है वाइफ, वाइफ बीवी, बीवी बेगम कहाँ है, क्या मतलब बेगम, शादी नहीं हुई साहब मेरी, अरे मैरिटल STATUS में यस लिखे ना आप, मैरिटल STATUS मतलब बीवी है नहीं है, तो आप लिखना था वाइफ is not, अरे हमको जैसा लिखना है वैसा लिखे, तुम समझे नहीं ना मसला तुम्हारा प्रॉब्लम। कुरान पढ़ रहे लेकिन समझ रहे नहीं, थोड़ा प्रॉब्लम, यहां तो बड़ा मसला है। सहाबा ने जैसे समझा वैसे SAMJHO, इसीलिए इय्याका नअबुदु इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पढ़ता है। अरबी जिनको नहीं आती, जो कुरान नहीं समझते, जो कुरान समझते, दोनों में फर्क दुनिया में देखिए आप। जो अमल में प्रॉब्लम्स ज्यादा लोगों के जो है ना, कुरान को नहीं समझने की वजह से है। लिहाजा कुरान यहाँ वो यतदारसूनहु बैनहुम, ALLAH KI KITAAB KO SAMJHO। तफसीर, अच्छा तफसीर कैसी, बालों का तफसीर में नए चीज़ एंटिक पीसेस लाना, अरे क्या तफसीर में रमजान की, इनको बुलाओ भाई हर साल, अरे कहां से लाके बोले मालूम ही नहीं। तफसीर उठाया इब्ने कसीर, वहां भी नहीं है, तफसीर सादी उठाया उसमें भी नहीं है, तफसीर कुर्तुबी उठाया उसमें नहीं है, इसमें कहां से लाएगी नो, वो कहां से नहीं लाना, ये कहां से क्या लाया आप, वो बोलो जो सही तफसीर है। सिर्फ लोगों में अपने आप को फेम करने के लिए लोग अबा कहां से लाए, देखो ये अबा कहां से नहीं होना। सहाबा बोले तो बोलिए, ताबईन बोले तो बोलिए, तबे ताबईन बोले तो बोलिए। इमाम सुद्दी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया अब्दुल्ला बिन अब्बास का ये कौल है, ऐसे लाइए आप, इसको बोलते सही तफसीर। दिमाग से तफसीर मत कीजिए। अबू बकर सिद्दीक रदी ALLAH ताला अन्हु कहते हैं कौन सा आसमान मुझे साया देगा, कौन सी जमीन मुझे पनाह देगी, अगर ALLAH KI KITAAB के बारे में मैं ऐसी बात कहूं जिसका मुझको इल्म ना हो। बाज़ लोग ये, ये एक, एक चला है नौज़ बिल्लाह, तफसीर में क्या लाते हैं, मुफरदात। एक ऐसी तफसीर करेंगे जो किसी मुफस्सिर ने, अहलुल हदीस या जो मुफस्सिरीन हैं उनमें से कहीं आपको नहीं मिलेगी वो।
गलत बातिल तफसीर। लिहाजा ये बहुत अहम नुक्ता है। ये भी कुरान को, अल्लाह के कलाम को वैसे समझेंगे जैसे सहाबा ने, जिसको फ़हम सलफ कहते हैं।